मत्रप्रदेश में इस साल होने वाले विधानसबा चुनाव कितने महात्पूर्ण हैं इस बात का अंदाजा आप ऐसे लगा सकते हैं कि साल की शुरुआज से ही बीजेपी चुनावी मोड में है वहीं चुनाव से काफी पहले उन्होंने अपने 49 प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर दी है जिसमें सागर जिले की बंडा विधानसबा का नाम भी है वहीं कॉंग्रेस भी इस सीट पर अपना उमीदवार जल्दी घोशत कर सकती है उधर एक तरफ बीजेपी के प्रत्याशी वीरेंदर सिंग लोधी का नाम गोशत होने के बाद से ही बीजेपी में इसका विरोध होना शुरू हो गया है वहीं कॉंग्रेस क्या बंडा में अपनी नई रणनीती बनाएगी ये बड़ा सवाल है खेर आज हम अपनी सकार सीरीज कौन बनेगा विधायक 2023 में बात करेंगे सागर जिले की बंडा विधानसबा की सबसे पहले बात करते हैं बीजेपी की बंडा विधानसबा से बीजेपी ने मौका दिया है दमो विधानसभा से पूरु सांसद और बंडा के पूर विधायक रहे स्वर्गिये शिवराज सिंग लोधी के पुत्र वीरेंदर सिंग लोधी को वीरेंदर सिंग लोधी सरकारी टीचर थे नौकरी छोड़कर पिता की विरासा समालने राजनीती में आये सुल्य हुए व्यक्ति हैं इनके भाई साल 2008 में बंडा विधानसभा से बीजेपी के टिकेट पर चुनाव लड़े थे लेकिन उस वक्त उन्हें हार का सामना करना पड़ा था वैसे वीरेंदर सिंग लोधी का नाम बीजेपी हाई कमान ने तै कर दिया है लेकिन इसका विरोध भी देखने को मिला है जहां बीजेपी के नेता सुधीर यादो भी बंडा विधानसभा से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे लेकिन टिकेट डिकलेर होने के बाद से छेतर में उन्होंने जन संपर्क और बढ़ा दिया है पाईटी फोरम पर इसका विरोध भी दर्ज कराया है वही रणजोर सिंग बंडेला के समर्थकों ने भी सड़कों पर उतर कर इसका विरोध जताया है रणजोर सिंग बंडेला भी बंडा विधानसभा से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे वही इस पूरे घटना करम में बंडा विधानसभा का एक एहम किरदार पूर विधायक हरवंच सिंग राठोर फिलहाल खामोशी के साथ परिस्तितियों को भाप रहे है वही बात अगर कॉंग्रेस की करें तो बंडा विधानसभा से वर्तमान विधायक हैं तरवर सिंग लोधी जो साल 2018 में कॉंग्रेस के टिकेट पर चुनाव जीत कर आये थे सरल सहज सुल्जे हुए जमीनी व्यक्तित्व होने के साथ साथ विनमर नेता है बंडा विधानसभा की जनता ने तरवर सिंग लोधी के कामों से ज़ादा उनकी विनमरता को पसंद किया है कॉंग्रेस के टिकेट पर तरवर लोधी बंडा विधानसभा से प्रवल दाविदार है तरवर सिंग लोधी के लावा कॉंग्रेस से नारायन प्रसाद प्रजापती भी एक दाविदार है, पूर विधायक है बीजेपी प्रत्याशी वीरेंद्र लोधी के भाई राम रक्षपाल सिंग को साल 2008 के विधानसबा चुनौव में हराकर विधायक बने थे इस बार इन्हें भी उमीद है के पाईटी 2008 का यतिहास दोराने के लिए उन्हें मौका दे सकती है हस्मुक और मिलनसार होने के साथ साथ नारायन प्रसाद प्रजापती एक जमीनी नेता है ये थे बंडा विधानसबा से बीजेपी के घोशित उमीदवार, कॉंगरेस के दाविदार और बीजेपी के प्रत्याशी तैह होने के बाद नाराज दाविदार नेता बंडा विधानसबा में इस बार चुनाओं का गलित थोड़ा अलग है इस पर भी विस्तार से वीडियो बनाऊँगा तब तक के लिए नमस्कार